Hello friends, Welcome to my channel. और हमको लागेगा शूगर तो हम एही पर शूगर थोड़ा डास्ट कर लिया तो इससे क्या होगा स्क्राबिंग में आच्छा स्क्राब होगा नहीं तो यह स्कीन में बहुत दिक्कत होता है तो इसलिए स्कीन के लिए बहुत अच्छा है तो ग्लाइकोलिक एसीड हमारे स्कीन को प्लांप बना डेता हैρχे स्कीन को हाईड़ेट करता है और ब्लार्ट स्क्राइं स्वाष्ट बढ़ा देता है तो शूगर हमसे डास्ट कर लिया और इसके सादब हमको गुवार ड्ट्री तो गुवार गुंधिया हो जाएगा गुवार तो अच्छा से मिक्स करेंगे अगर को अगर करता है हमारे स्कीन को मॉस्टराइज करता है आथ स्कीन हाइड़ेट रख करता है तबार सब्सक्राइब करके धीरे-धीरे करना है चार पांच मिनिट ऐसा करना है पांच मिनिट के बाद हम हैंड को वाश करके आए तो पांच मिनिट हो गया कि यह हैंड को हम वाश करके आए अब हमको चाहिए घी यहीं पर हम हाप टीस्पून घी लिया और हाप टीस्पून यह आमोंड ओयल आपके पास जो ओयल है कोकुनाट ओयल आमोंड ओयल यह जो ओयल है ओलीव ओयल जो है लागा सकते हैं तो यह बहुत अच्छा घी बहुत अच्छा मोईस्टरीजर का काम करेगा मिंटर में आपका स्कीन इतना ग्लोईं इतना ग्लैमरेस हो जाएगा देखिए यह वायल दीन में दो बार तीन बार लागा सकते हैं जिसका ज्यादा ड्राइए जब शुक जाएगा एक क्रीम लागा है और यह बहुत जोल्दी आपका रेजल मिल जाएगा मिंटर में आपका स्कीन इतना अच्छा हो जाएगा ऐसा करके लाता है अगर यह वीडियो आप लोगों अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिएगा शेयर कीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक्यू